Hello everyone, so my name is Kuldeep Singh Rathore, welcome in GATE Wallah platform. So guys, आप सबको पता है कोई भी notification, कोई भी अपडेट, कोई भी इंफॉर्मेशन और कोई भी ऐसी इंपॉर्टेंट न्यूज जो आपका करियर बिल्ड कर सकती है मैं प्रोवाइड करता हूं आपको GATE Wallah के प्लेटफॉर्म पर। और गाइज आप सबको पता है बैक टू बैक notification आ रहे हैं, ऐसा कोई दिन नहीं जाता होगा जिस दिन में कोई ना कोई notification कवर नहीं करता हो। तो डेफिनेटली गाइज मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज आप लोगों के लिए आ रही है और ये आप लोगों के लिए गोल्डन चांस है अपने करियर को स्टेबल करने का। और गाइस आज का जो notification है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर यहाँ पे देखेंगे the New India Assurance Company Limited जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग के अंदर आता है, तो इसमें काफ़ी अच्छी वैकेंसीज आई है। 450 एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स की वैकेंसीज आई है, जिसमें काफ़ी सारी वैकेंसीज इंजीनियर्स के लिए भी है। तो इस कंप्लीट notification को इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पास कर देता हूँ। आप लोगों के लिए एक स्टूडेंट कम्युनिटी बनी हुई है कुलदीप सर अंडरस्कोर pw के नाम से टेलीग्राम चैनल पर। तो इस स्टूडेंट कम्युनिटी को अगर आप ज्वाइन करते हैं तो वहां पर जो भी notification आ रहे हैं उनकी पीडीएफ से लेके कहां अप्लाई करना है, उस जो notification से रिलेटेड जो प्रिपरेशन है वो कैसे करनी चाहिए, उसके पीवाईक्यू क्वेश्चंस अगर अवेलेबल है तो वो सारी चीज़ें, स्टडी मटेरियल, रिसोर्सेज सब कुछ आपको वहाँ पे मिल जाता है। उसके अलावा जो लास्ट ईयर के जो टॉपर्स है जो ऑलरेडी इन एग्जाम को निकाल चुके हैं और वो लोग भी वहाँ पे अवेलेबल है जो मेरे पास स्टूडेंट्स है, तो आप लोग क्या करेंगे कि आप उनसे भी इंटरेक्शन कर सकते हो, आपस में भी इंटरेक्शन कर सकते हो, तो उससे आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद हो जाती है। तो ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा Kuldeep sir underscore PW Telegram channel. तो गाइज आज का अगर हम notification की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। New India Assurance Company Limited जो है वो public sector under general insurance company के अंदर आता है, पीएसजी के अंदर आता है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे रिस्क इंजीनियर्स की 36 वैकेंसीज निकली हुई है। इसके अलावा यहाँ पे ऑटोमोबाइल इंजीनियर्स की 96 वैकेंसीज निकली हुई है। और यहाँ पे एक और पोस्ट ऐसी दिख रही है IT वाली, जो भी बीटेक वाले बच्चों के लिए ही है, इसमें भी 23 वैकेंसीज निकली हुई है। टोटल इस रिक्वायरमेंट में 450 है। अलग अलग और डोमेन भी है, लेकिन हमारे काम की जो है रिस्क इंजीनियर, ऑटोमोबाइल इंजीनियर्स और IT segments की वैकेंसीज है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे गाइस तो इसमें इन्होंने GATE से लिया है क्या? नहीं, ऐसा नहीं है। मैं अभी आपको सारी चीजें बताऊंगा, आप बस पेशेंस के साथ सुनते रहिए। यहाँ पे इन्होंने बहुत सारी चीजें लिख रखी है, आप ओनली वन वैकेंसीज में अप्लाई कर सकते हो, ये इन्होंने लिखा है। आप इनमें से चूज कर लेंगे और ओनली वन वैकेंसीज में अप्लाई करेंगे। यहाँ पे और इंपॉर्टेंट जो अगला हमारे पास है वो है important dates. Online registration and payment of application fees जो है वो फर्स्ट अगस्त से लेकर ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त 2023 के बीच में चलने वाला है। फेज वन जो है वो ऑनलाइन एग्जाम होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, जो नाइन सितंबर 2023 तक रहने वाला है, जो टेंटेटिव है। फेज सेकंड जो है वो ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, जो ऑब्जेक्टिव प्लस डिस्क्रिप्टिव दोनों टाइप का होगा। इसमें एट अक्टूबर 2023 को जो है वो टेंटेटिव है, मतलब काफी आपके पास ऑलमोस्ट वन टू मंथ का टाइम अवेलेबल है। तो आप यहाँ पे ऑनलाइन मोड से जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे सारा का सारा इन्होंने डेडलाइन लिख रखा है कि ऑनलाइन जो है वो कैसे रजिस्ट्रेशन होगा, फिर फेज वन ऑनलाइन एग्जामिनेशन का डेट, फिर phase two online examination objective plus descriptive का डेट। अभी ये टेंटेटिव है, ये चेंज भी हो सकती है। इसके बाद गाइज यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इन्होंने बहुत सारी सर्विस कंडीशंस वगैरह दे रखी है, प्रोबेशंस कितना पीरियड रहेगा, वो सब चीजें।
सैलरी वगैरह भी इन्होंने यहाँ पे दे रखी है। तो यहाँ पर गाइज अगर आप सेलेक्ट हो जाते हो तो आपको फोर ईयर तक करना पड़ता है। तो अगर आप ऐसा होता है कि बीच में छोड़ते हो तो उस केस में फिर आपकी वन ईयर की ग्रोस सैलरी आपको पे करनी होती है। ये सारे ऑलमोस्ट सारे PSUs वगैरह में ऐसे रूल होते हैं। बेसिक पे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो 50,925 आपका रहेगा, जिसमें इंक्रीमेंट वगैरह होंगे। अगर आप देखोगे यहाँ पे कुछ कुछ आपके अलाउंसेज इंक्रीमेंट है वो सारे दे रखे हैं। अगर फाइनली अगर आप सारे जो अलाउंसेज है उन सबको ऐड कर दोगे तो मंथली आपके हाथ में अस्सी हज़ार पर मंथ आपके पास आ जाएगा अगर आप मेट्रोपॉलिटन सिटी में है। बाकी और भी आपको बेनिफिट मिलेंगे, जैसे पी एफ आर डी हो गया, ग्रेट्यूटी हो गया, L T S, medical benefits, group personal incident, तो सारे जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के बेनिफिट्स है वो तो आपको मिलेंगे। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वन एट two के हिसाब से होना चाहिए, तो आप ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट यहाँ पे होने चाहिए इस डेट के हिसाब से। तो अगर आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हो, इस डेट्स के आसपास आप ग्रेजुएट हो जाते हो तो आपके पास अपॉर्चुनिटी रहेगी। रिस्क इंजीनियर जो है वो उसमें अगर आप देखेंगे मिनिमम क्वालिफिकेशन इंजीनियरिंग आपका होना चाहिए, ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन कर रखा है पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है तो भी चलेगा। यहाँ पर डिसिप्लिन में आपका मिनिमम सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा नोट दे रखा है कि रिस्क इंजीनियरिंग प्राइमरली इन्वॉल्व, इसमें क्या क्या जो आपका जॉब प्रोफाइल रहेगा वो सब चीजें लिखी हुई है। इसमें कोई भी स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है, एनी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है। तो अगर आपने इंजीनियरिंग कर रखी है तो आप ये फॉर्म भर सकते हो। ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के बारे में बात करें तो इसमें B B tech, M E, M tech सब ऑटोमोबाइल वाले जो फील्ड से जिन बच्चों ने कर रखा है वो सारे बच्चे इसमें एलिजिबल हो जाते हैं। इसके अलावा जो बच्चे ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन दोनों में से कुछ भी कर रखे हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग से सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा वो बच्चे यहाँ पे एलिजिबल हो सकते हैं। डिप्लोमा वाले बच्चे जो वो भी इसमें एलिजिबल है, तो ये भी इन्होंने यहाँ पे बता रखा है। इसके बाद बाकी सारी पोस्टें हैं जो डिफरेंट डोमेन्स के लिए है। यहाँ पे नेक्स्ट पोस्ट आईटी स्पेशलिस्ट की है, जो B B tech, M E, M tech, IT और कंप्यूटर साइंस के जो बच्चे हैं वो इसमें फॉर्म को भर सकते हैं। तो ये अपॉर्चुनिटी आप लोगों के पास अवेलेबल है। यहाँ पर गाइज अगर हम बात करें एज जो है उसके लिए भी टेबल दी हुई है। मैक्सिमम एज इन्होंने थर्टी ईयर रखी है और ट्वेंटी ट्वेंटी वन इन्होंने मिनिमम एज रखी है। इसके बाद जो डिफरेंट कैटेगरी के हिसाब से रिलेक्शन है, तो ये जो notification की पीडीएफ मैं आपको Telegram channel Kuldeep sir underscore PW में डाल दूंगा, वहां पे आप इसको एक बार स्टडी कर लीजिएगा। और जो भी इंपॉर्टेंट है और भी कई सारी चीजें जो है वो आप अपनी कैटेगरी के वाइज आप नोटिस कर सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ पर अगर हम देखें आगे इन्होंने बहुत डिसेबिलिटी वगैरह सबकी सारी चीजें कंडीशंस एंड रूल्स सारे दे रखे हैं। हमारे अगली जो सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके पास आती है तो आपको ध्यान रखना है कि इसका एग्जाम पैटर्न वगैरह कैसे होगा, selection process कैसे होगा। तो selection process के बारे में बात करें तो ये डिफरेंट एग्जामिनेशन ले रहा है, विदाउट GATE ले रहा है। यहाँ पे प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन आपका होगा जो ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा, हंड्रेड मार्क्स का ये होने वाला है। इसमें थ्री सेक्शंस आपके होंगे, इंग्लिश लैंग्वेज थर्टी मार्क्स का आएगा, रीजनिंग एबिलिटी थर्टी फाइव मार्क्स का और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड थर्टी फाइव मार्क्स का। तो ये हंड्रेड मार्क्स का आपका होगा। टोटल ट्वेंटी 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 मतलब लगभग सिक्सटी मिनट्स का आपका पेपर चलने वाला है और इंग्लिश वर्जन हिंदी वर्जन में अवेलेबल है, तो आप आराम से ये पेपर निकाल लोगे, ठीक है। इसके बाद मेंस एग्जाम, क्योंकि टाइम के हिसाब से अगर आप देखोगे साठ मिनट में आपको हंड्रेड क्वेश्चन, आपको साठ मिनट में हंड्रेड मार्क्स अचीव करने हैं, तो डेफिनेटली आपके पास टाइम का जो है उस हिसाब से पेपर का लेवल ईजी रहेगा। बाकी मैं इसके पीवाईक्यू वगैरह अगर मुझे मिलते हैं तो मैं Telegram channel Kuldeep sir underscore PW में शेयर कर दूंगा। यहाँ पे मेंस एग्जामिनेशन की बात करें गाइस तो इसमें भी आपका 200 मार्क्स का होने वाला है। डिस्क्रिप्टिव टेस्ट 30 मार्क्स का इसमें होने वाला है। ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव दोनों होंगे। ऑब्जेक्टिव टेस्ट में आपको 2.5 आवर्स मिलने वाले हैं। इसमें अगर आप देखोगे डिफरेंट पोस्ट वाइज सिलेबस दे रखा है। ये जर्नलिस्ट की पोस्ट के लिए सिलेबस है, ये स्पेशलिस्ट की पोस्ट के लिए सिलेबस है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो जो भी आपका डोमेन है जिसमें आप प्रोफेशनल नॉलेज रखते हो, जैसे मान लीजिए कि अगर आप मैकेनिकल से फील कर रहे हो तो मैकेनिकल के फील्ड से रिलेटेड आपका जो होगा उसके क्वेश्चंस आएंगे। बाकी test of reasoning, test of English language, test of general awareness, test of quantitative aptitude, ये कॉमन रहेगा। बाकी जो 40 मार्क्स आपके यहाँ पे आ रहे हैं वो 40 मार्क्स आपके डोमेन के हिसाब से आएंगे। तो अगर आप यहाँ भी अच्छा कर लेते हो तो भी सिलेक्शन होने के चांसेस आपके पास काफी अच्छे हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद फाइनल सिलेक्शन आपका होगा जिसमें आपका इंटरव्यू और जो आपके मेंस एग्जामिनेशन के मार्क्स है उसके बेसिस पे होगा। तो अगर आप मान लीजिए यहाँ पे सिलेक्ट होते हो तो आपकी मेरिट लिस्ट बनती है एंड then आप उसमें फाइनली सिलेक्ट हो सकते हो। इंटरव्यू के प्रोसेस में ये जो है अगर आप देखेंगे ऑनलाइन एग्जामिनेशन और इंटरव्यू का वेटेज जो है 75% ऑनलाइन एग्जामिनेशन को वेटेज दिया जाएगा फाइनल सिलेक्शन में, 25% जो वेटेज है वो दिया जाएगा आपका इंटरव्यू का। तो ये भी इन्होंने मेंशन कर रखा है, ठीक है। और एक डोमेन में एक रेशियो में ये लोग बुलाते हैं। बाकी और भी इन्होंने बहुत सारे कि आपके डॉक्यूमेंटेशन वगैरह क्या चाहिए, एग्जामिनेशन सेंटर आपके कहाँ कहाँ रहने वाले हैं, हर एक स्टेट में ऑलमोस्ट आपको एग्जामिनेशन सेंटर मिल जाएंगे। तो ऑल ओवर इंडिया में एग्जाम हो रहा है, आप आराम से अटेम्प्ट कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस अगर आप यहाँ पे देखेंगे जो जनरल के कैंडिडेट है उनकी एट फिफ्टी रुपीज़ के आसपास है, S C S T P W D जो है उनकी हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आपकी फीस लगेगी। एग्जामिनेशन आपको किसी भी स्टेट में जाके आप अटेम्प्ट कर सकते हो। ऑलमोस्ट देखेंगे तो सारे स्टेट में ये पेपर हो रहा है, यूटी में भी पेपर हो रहा है। बाकी डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जितने भी गाइडलाइंस है इन्होंने मेंशन कर रखे हैं। अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है। इसके अलावा जो अप्लाई करने की लिंक है वो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा Telegram channel Kuldeep sir underscore PW में, तो वहां पे आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइस काफी अच्छा notification है, विदाउट GATE है, एक अपॉर्चुनिटी है जिन बच्चों के पास जिन्होंने GATE में अच्छा परफॉर्म नहीं किया है तो डेफिनेटली आप यहाँ पे सिलेक्शन ले सकते हैं। आपके पास एक अच्छा चांस है सिलेक्शन लेने का, तो डेफिनेटली आप लोग जाके इसमें अप्लाई करिए। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है टेलीग्राम पे पूछ लीजिएगा, वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। कमेंट में आपका प्यार दिखना चाहिए एंड जो आपने एक यूनिक वर्ड दे रखा है इन्फॉर्मेशन किंग, वो भी दिखना चाहिए। तो इसी के साथ यहाँ पे हम इस वीडियो को एंड करते हैं। तब तक के लिए अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए good bye, thank you so much, take care, see you.